ओके सो बेटे जो नेक्स्ट डिजीज़ है वो हमारे पास Pertussis है। मुझे पता है आप लोगों को ये काफ़ी ज़्यादा थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा, ये लेंथी चैप्टर लग रहा होगा, लेकिन यकीन करें ये सब पढ़ने से आपको पीड्स में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सो कोशिश करें अगर आपकी यूनिवर्सिटीज़ ने रिकमेंड किया हुआ है तो इसको अभी से आप लोग जो है वो कवर कर लें, ठीक है। सो बात कर लेते हैं हम लोग Pertussis की। Pertussis में क्या मतलब होता है? Pertussis को आप लोगों ने एक नाम सुना हुआ होगा, पहले बहुत ज़्यादा इसको कहते थे काली खांसी, सही है। और पहले इसकी वजह से बहुत सारे लोग मरते थे। इवन हू ने ये बताया कि 2000 में इससे 1 पॉइंट या 2.96 लाख जो लोग हैं वो मर भी गए थे। लेकिन अब अच्छी बात है कि Pertussis की वैक्सीन आ गई है और इस वैक्सीन की वजह से बहुत सारे बच्चे जो हैं वो बच जाते हैं। इसकी वैक्सीन का शेड्यूल आपसे पूछा जाता है, वो आपको आना चाहिए। बेटे एक वैक्सीन हम देते हैं जिसको कहते हैं डीपीटी, ठीक है। ये डीपीटी की तीन डोजेज होती हैं, वन टू थ्री। एक आपको बच्चे को सिक्स वीक पे लगती है, दूसरी टेन वीक पे लगती है एंड फोर्टीन पे लगती है और फिर बूस्टर डोजेज बाद में लग सकती हैं। डीपीटी से कंपोनेंट अगर आपसे पूछें तो आपने बताना ये डिप्थीरिया है, ये टेटनस है और ये Pertussis है। डिप्थीरिया और टेटनस जो है वो बेसिकली आपके पास टॉक्सॉइड की फॉर्म में दिए जाते हैं और Pertussis की जो वैक्सीन होती है वो किल्ड वैक्सीन होती है। इनका ड्यूरेशन आपसे पूछते हैं, फोर वीक्स का ड्यूरेशन आपने रखना होता है। क्या Pertussis की वैक्सीन से Pertussis इरेडिकेट हो जाता है? नो, नाइन्टी परसेंट इफेक्टिव है, टोटल हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव नहीं है। अब बात कर लेते हैं Pertussis की। Pertussis बेसिकली एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। जैसे हमने मीजल और मम की बात की कि वो वायरल इन्फेक्शन थे, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। किसका? आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक का। किसको इन्वॉल्व करता है? ट्रैकिया को, ब्रोंकाई को और ब्रोंकियोल को। अगर बेटे एपिडेमियोलॉजिकल फैक्टर्स की बात करेंगे तो वो तो बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत दफ़ा हमने उनसे उनके बारे में बात कर लिया। नंबर वन डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन में हम देखते हैं कि क्या टाइम वाइज कुछ है, क्या प्लेस वाइज कुछ है, क्या पर्सन वाइज इसकी कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं। तो टाइम वाइज आप लोगों ने बताना है कि इसकी जो टेंडेंसी होती है, अगर हम देखें तो विंटर और स्प्रिंग के, के, के सीजन्स में आपको पता है बच्चों को जो खांसी होती है वो ज़रा ज़्यादा होती है। सो विंटर और स्प्रिंग में ज़्यादा होती है। अगर हम लोग प्लेस वाइज बात करेंगे तो वही बेटे जो ओवर क्राउडिंग वाले रीजन हो गए, पुअर हाइजीन वाली एरियाज हो गए, पुअर सैनिटरी सिस्टम वाले एरियाज हो गए, वहाँ पे इसका जो रिस्क है बैक्टीरियल इन्फेक्शन का वो ज़्यादा होता है। अगर हम पर्सन वाइज बात करेंगे तो पर्सन में आपने बताना है इन्फेंट और स्पेशली जो प्री स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं वो ज़रा ज़्यादा रिस्क पे होते हैं। सेक्स वाइज बात करेंगे तो फीमेल ज़रा ज़्यादा रिस्क पे होती हैं और जो मैटरनल एंटीबॉडीज़ होती हैं ना वो बिल्कुल भी आपको इम्यूनिटी नहीं देती, इसलिए ये काली खांसी दो तीन चार माह के बच्चों को जो माँ का दूध पीते हैं उनको भी हो जाती है, ठीक है। सो ये एक इंपॉर्टेंट बात आपने याद रखनी है कि मैटरनल की एंटीबॉडी आपको इसके अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करती है। नेक्स्ट चीज हमारे पास आती है डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट आपको आनी चाहिए। प्राइमरी डिटर्मिनेंट इसका नाम से ही पता है हमें कि हमारे पास होता है बॉर्डेटेला Pertussis, ठीक है, बॉर्डेटेला Pertussis और बॉर्डेटेला पैरापर्टूसिस भी हो सकता है। सेकेंडरी डिटर्मिनेंट्स अगेन सेम है, पुअर क्राउडिंग वाले एरियाज हैं, पुअर हाइजीन सिस्टम है, पुअर सैनिटरी सिस्टम है, ओवर क्राउडिंग है या स्लम्स एरिया है, तो वहां पे आपके पास इसका रिस्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे तो कहते हैं इसकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी ज़्यादा हाई है और अभी मैंने आपको बताया, लेकिन इसकी वजह से मॉर्टेलिटी और डेथ रेट काफ़ी ज़्यादा कम हो गया वैक्सीन की वजह से। और जैसे मैंने अभी आपको बताया कि 2000 में इसकी वजह से 2.9 सिक्स लाख लोग मर गए थे, ठीक है। सो पहले ये बहुत ज़्यादा सीवियर था, लेकिन अब वैक्सीन की वजह से इसकी सिवियरिटी कम हो गई है। सोर्स ऑफ इन्फेक्शन क्या है बेटे, किससे ये फैलता है? आपके जो केसेस होते हैं वही ट्रांसमिट कर सकते हैं दूसरे बंदे को। कैसे ट्रांसमिट करते हैं, ट्रांसमिशन कैसे होती है? डायरेक्ट ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है क्योंकि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, या फिर कोई भी कंटेमिनेटेड ऑब्जेक्ट जो कि उसकी वजह से, केस की वजह से हुआ, अगर आपने इसको टच टुच किया तो आप में भी ये आ सकता है, ठीक है। पीरियड ऑफ कम्युनिकेबिलिटी कितना होता है? सात दिन आफ्टर एक्सपोजर से लेके थ्री वीक्स तक हो सकता है। नेक्स्ट बात आती है कि इन्फेक्टिव मटेरियल तो उसकी नेजोफेरेंजियल सिक्रीशन हो गई, ब्रोंकियल सिक्रीशन हो गई, या ऐसे ऑब्जेक्ट जो कि उसके डिस्चार्ज के साथ फ्रेशली कंटेमिनेटेड हैं उनकी वजह से ये आपको फैल सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है इसकी क्लिनिकल फीचर, जिसकी वजह से आपने पेशेंट को डायग्नोज करना है, क्योंकि पीड्स ओपीडी में बहुत सारे बच्चे आते हैं जिनको बहुत सारे मसले हो रहे होते हैं। तो इसमें बेटे आप लोगों ने क्लिनिकली याद रखना है कि हम तीन स्टेजेस में डिवाइड कर देते हैं। नंबर वन हम लोग कहते हैं इसमें किटारल स्टेज आती है। किटारल स्टेज यानी आई रिलेटेड, और आई रिलेटेड क्या होता है, बच्चे को कंजक्टिवाइटिस होता है, उसकी आंख जो है वो काफ़ी ज़्यादा रेड हुई हुई होती है और लैक्रिमेशन जो उसकी आंख है उसमें से बहुत ज़्यादा आंसू निकल रहे होते हैं, ठीक है, इसको हम कटारल स्टेज कहते हैं। साथ में पेशेंट को जो है वो कॉमन कोल्ड और कफ और फीवर, थोड़ी सी खांसी भी होती है और फीवर भी होता है। स्टेज टू हमारे पास आ जाती है जिसको प्रॉक्सिज्मल स्टेज कहते हैं। बेटे ये प्रॉक्सिज्मल स्टेज जो है ये फोर टू सिक्स वीक्स तक रहती है और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब इसमें बच्चे की क्या कंप्लेंट्स होगी, ये कंप्लेंट्स होंगी कि एक्सपिरेशन पे इसको बहुत ज़्यादा चोकिंग कफ होती है, खांसी होती है, ठीक है। उसके बाद जब ये सांस लेता है, इंस्पिरेशन करता है तो उस पर वूपिंग आती है, सीटी नुमा, सीटी नुमा तो नहीं लेकिन वूपिंग आवाज़ आती है, ठीक है। उसके बाद बेटे वो ये कहते हैं कि इसकी आंखें बहुत ज़्यादा बल्जिंग हैं, बल्जिंग आईज होंगी, और साथ में वो ये आपको बताएंगे कि जब इसको बहुत एकदम से खांसी शुरू हो जाती है, फिर जब खांसी रुकती है ना, तो खांसी रुकने के बाद इसको क्या होती है, या खांसी के साथ ही फौरन इसको वॉमिटिंग स्टार्ट हो जाती है। तो पैरोक्सिज्मल कफिंग के बाद इसको वॉमिटिंग होती है, ये क्लियर कट साइन होता है। सो आपने याद रखना है कि हमारे पास जो है वो इंस्पिरेटरी वूप और चोकिंग कफ, ये दो निशानियां होती हैं Pertussis की, काली खांसी की। फाइनल स्टेज हमारे पास होती है कन्वल्सन स्टेज, जिसमें वो रिकवर कर रहा है। कन्वल्सन स्टेज में ये होगा कि उसकी जो वूपिंग है और जो कफिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है, वॉमिटिंग भी कम हो जाती है और साइन एंड सिम्टम्स बेटर हो रहे होते हैं, ठीक है। अब इसकी वजह से बेटे क्या पैथोजेनेसिस है इस डिजीज़ की और ये आपको करता क्या है, तो आपने याद रखना है कि रेस्पिरेटरी म्यूकोजा को ये इन्वेड नहीं करता, वहां पे आके ये मल्टीप्लाई होता है, मल्टीप्लाई होता है, इन्फ्लेमेशन कॉज करता है, नेक्रोसिस कॉज करता है और कंडीशन सेट कर देता है कि वहां पे फिर बैक्टीरियल इन्वेजन होती है, और जब बैक्टीरियल इन्वेजन होती है तो फिर बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। क्या कॉम्प्लिकेशंस आती हैं? आपको ब्रोंकाइटिस हो सकता है, आपको ब्रोंको नमूनिया हो सकता है, आपको साथ में ब्रोंकिएक्टेसिस हो सकता है, साथ में पेशेंट को ओटाइटिस मीडिया हो सकता है और मल्टीपल एपिस्टेक्सिस, हिमोप्टिसिस या कन्वर्जन और इवन कोमा या डेथ भी हो सकती है। खुद इन्वेसिव नहीं है लेकिन कंडीशन सेट कर देता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन और इन्वेजन के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है इसका डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पे एक तो आपने मदर से उसकी हिस्ट्री सुन लेनी है, वो आपको जरूर बताएगी कि इसको वूपिंग कफ है, ठीक है। वूपिंग इंस्पिरेशन है इसकी और चोकिंग कफ है। ये दो वर्ड आपको याद रखने हैं। और साथ में प्रोक्सिमल कफिंग होती है, एकदम से वो खांसी शुरू होती है, होती होती रुकती नहीं है, फिर उसके बाद उसको वॉमिटिंग भी होती है। नंबर टू बेटे आपने लैब्स करानी है, आपने सीबीसी करानी है। सीबीसी के ऊपर आपको ल्यूकोसाइटोसिस और लिम्फोसाइटोसिस जो है वो मिलेगा, ठीक है। लिम्फोसाइटोसिस 80 परसेंट तक इस पेशेंट्स में मिलता है। उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, हम सेरोलॉजिकल टेस्टिंग कराएंगे। सेरोलॉजिकल टेस्टिंग कराएंगे तो बॉर्डेटेला के अगेंस्ट आपके पास आईजीजी और आईजीएम जो है वो काफ़ी ज़्यादा आपको रेज मिलेंगी। सो एंटीबॉडी टाइटर जो है सेरोलॉजिकल टेस्टिंग पे इस पेशेंट का क्या मिलेगा, आपको रेज मिलेगा, ठीक है। उसके बाद कहते हैं कि सर हम लोग चेस्ट एक्सरे सबसे इंपॉर्टेंट करा लेते हैं। चेस्ट एक्सरे जब हम कराएंगे तो आपकी जो लंग्स है वहाँ पे hilar infiltration, peri hilar infiltration होगी। एंड then important चीज़ कि आप नेजोफेरेंजियल सिक्रीशन का स्वैब लेके कल्चर भी करा सकते हो। सो ये डिफरेंशियल डायग्नोस्टिक टेक्निक्स हैं जो आप पेशेंट के लिए कर सकते हो। क्या क्या कर सकते हो, हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। सीबीसी पे आपको या डिफरेंशियल ल्यूको टीएलसी काउंट पे आपको क्या मिलेगा, ल्यूकोसाइटोसिस और लिम्फोसाइटोसिस। सेरोलॉजी पे एंटीबॉडीज रेज होंगी। एक्सरेज पे आपको पेरी हाइलर इन्फिल्ट्रेशन मिलेगी और नेजोफेरेंजियल सिक्रीशंस का आप जब स्वैब लेके कल्चर कराएंगे तो उसके ऊपर भी बॉर्डेटेला Pertussis जो है वो उसके एंटीजन डायग्नोज हो जाएंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है इसका ट्रीटमेंट क्या है। तो ट्रीटमेंट ये होता है कि जब पेशेंट एक्यूट फेस में है तो अब आपने उसको क्या ट्रीट करना है, तब आप उसको सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हो। नंबर वन आप उसको एरिथ्रोमाइसिन देते हो। एरिथ्रोमाइसिन आपने याद रखना है ड्रग ऑफ चॉइस होती है, ठीक है। अब चूंकि उसको कफ है तो उसके लिए हम anti D anti tussive drugs जो होती हैं, कफ सप्रेसेंट्स, वो दे सकते हैं। उसके बाद हम पेशेंट को सेडेटिव्स दे देते हैं ताकि वो थोड़ा ज़्यादा सोए और उसको सुकून रहे। उसके बाद आप उसको स्टीम इनहेलेशन कर सकते हो ताकि उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक थोड़ा क्लियर रहे, वहाँ पे जो भी म्यूकस वगैरह की एक्यूमुलेशन है वो वहाँ से क्लियर हो जाए। और जो भी सिम्टम्स या जो भी फैक्टर्स कफ कर सकते हैं उनको अवॉइड करें, मतलब उसको डस्ट वाली जगह से दूर रखें, स्मोक से दूर रखें, सर्टन एनवायरमेंटल चेंजेस से दूर रखें। जब एक्यूट फेस ओवर हो गई है तो फिर आपने क्या करना है, फिर आपने उसको अप्रोप्रिएट ब्रोंकोनमोनिया, क्योंकि बैक्टीरियल इन्वेजन हुई हुई है तो ब्रोंकोनमोनिया से बचाने के लिए आपने उसको एंटीबायोटिक का ट्रीटमेंट देना है, साथ में आपने उसकी न्यूट्रिशन को बेहतर करना है और कॉम्प्लिकेशन अगर है कोई तो उसको भी आप लोग ट्रीट करें। अब इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि ओवरऑल प्रिवेंशन के लिए अवाम के अंदर प्रिवेंट करना चाहते हैं तो क्या करें। प्रिवेंशन के लिए आप वैक्सीन कराएं और वैक्सीन का मैंने बता दिया कि डीपीटी वैक्सीन का ये पार्ट होती है और ये आपको फिफ्टीन सॉरी सिक्स वीक्स पे, टेन वीक्स पे और फोर्टीन वीक्स पे लगती है, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट बात यह है कि Pertussis की वैक्सीन जो है वो दो साल के बाद आपने नहीं देनी, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। क्या हो सकता है, पेशेंट को इनकेफेलाइटिस हो सकता है, उसके बाद उसको प्रोलॉन्ग कन्वल्जन स्टार्ट हो सकती हैं, कन्वल्जन के अलावा इन्फेंटाइल स्पैज्म आ सकता है और इन्फेंटाइल स्पैज्म के अलावा राय सिंड्रोम। राय सिंड्रोम में मैंने आपको बताया हुआ है लिवर डीजेनरेशन होती है और इनकेफेलोपैथी स्टार्ट हो जाती है। सो ये बात आपने याद रखनी है। और फिर आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है कि क्या आप इसको इरेडिकेट कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कीमोप्रोफिलैक्सिस के लिए आप इसको एरिथ्रोमाइसिन ही देते हो कॉन्टेक्ट को। सो ये क्वेश्चन है आपका बेटे कि ईपीआई शेड्यूल Pertussis का लिखें, तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि इसका जो शेड्यूल होता है that is DPT और डीओटी टॉक्साइड होते हैं और पी किल्ड वैक्सीन होती है।
Zero point five M L intramuscularly लगती है। डोजेज इसकी सिक्स, टेन और फोर्टीन वीक्स होती हैं। और क्या आप लोग इसको टू ईयर्स के बाद दे सकते हो? तो आप इसको नहीं दे सकते हो इन रीजंस की वजह से। क्या आप इसको इरेडिकेट कर सकते हो? नहीं, क्योंकि वैक्सीन ओनली नाइन्टी परसेंट इफेक्टिव है। उसके बाद बेटे एक डिजीज़ आ जाता है जिसको हम plague कहते हैं। ये आपने सुना होगा एक दफ़ा चूहों से हुआ था। ये कोई इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप लोग एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा। रोडेंट्स की वजह से या रैट्स या फ्लेज या यर्सीनिया पेस्टिस की वजह से बेसिकली ये होता है और आके जो है वो इंसानों के अंदर फैल जाता है और इसमें फिर फेसेस आ जाती हैं। ब्यूबोनिक plague होता है, then नमूनिक plague होता है और सेप्टिसीमिक। ब्यूबोनिक plague में ये होता है कि चूहा जहाँ पे आपको काट रहा है वहाँ से जो बेसिलाइज है वो लिम्फ में जा रहे हैं, लिम्फ स्वेलिंग हो रही है जिससे साथ में फीवर कफ शफ शुरू हो रहा है। सेप्टिसीमिया जब ब्लड में आ जाएगा और लंग्स तक जाएगा तो नमूनिया plague हम इसको कह देते हैं। डायग्नोसिस हम इसकी बेटे स्टैनिंग पे कर सकते हैं, कल्चर एंड साइटोलॉजी पे कर सकते हैं और इसको कंट्रोल करने के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप अर्ली डायग्नोसिस करें, हेल्थ अथॉरिटीज़ को नोटिफाई करें। उसके ट्रीटमेंट के अंदर ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो आपके पास जो होती है that is streptomycin. उसके बाद जिस रोडेंट या फ्ले या रैट्स की वजह से हो रहा है आप उनको कंट्रोल करें, अवाम की वैक्सीनेशन करें और क्रीमो कीमो प्रोफिलैक्सिकली पेशेंट्स को टेट्रासाइक्लिन दे दें। तो ये एक चीज़ आप लोग यहाँ तक पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट में पोलियोमाइलाइटिस इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको पढ़ाती हूँ।